Hello students, class ten subject math का चैप्टर नंबर टेन करेंगे हम Circles. सो, इस वीडियो में हम इसकी इंट्रोडक्शन देखेंगे और हम थ्योरम 10.1 भी डिस्कस करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। हमें थ्री फिगर्स यहाँ पर दी गई हैं, सो हम एक एक करके इनको समझते हैं। सो फर्स्ट फिगर में एक फिगर दी है, एक लाइन आ रही है, वो सर्कल को किसी भी पॉइंट पर टच नहीं कर रही है। सो, वो लाइंस जो सर्कल को किसी भी पॉइंट पे टच नहीं करती उन्हें बोलते हैं नॉन इंटरसेक्टिंग लाइंस। ठीक है, नेक्स्ट है एक लाइन आ रही है, सर्कल को एक पॉइंट पे टच कर रही है और फिर वो बाहर चली जा रही है। सो, ऐसी लाइन को हम बोलते हैं टेंजेंट। ठीक है, कोई भी लाइन सर्कल को एक पॉइंट पे टच करेगी उसे बोलेंगे टेंजेंट, और टेंजेंट ये पूरा एक टेंजेंट है। ठीक है, तो इस टेंजेंट का जो कॉमन पॉइंट है जिससे वो सर्कल पे मीट कर रहा है उस पॉइंट को बोलते हैं पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। थर्ड है, एक सर्कल दिया है, उस पर जो एक लाइन है वो सर्कल को टू पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट कर रही है, फर्स्ट यहाँ और सेकंड यहाँ पर। सो, जो लाइन सर्कल को टू पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट करती है उसे बोलते हैं सीकेंट। जो वन पॉइंट पे करे वो टेंजेंट और जो टू पॉइंट पे करे वो उसको बोलते हैं सीकेंट। सो, अब नेक्स्ट हम देखेंगे हमारी थ्योरम 10.1। तो ये है हमारी थ्योरम 10.1। क्या है theorem? Prove that the tangent at any point of a circle is perpendicular to the radius through point of contact. बोल रहे हैं कि एक टेंजेंट हमने ड्रॉ किया है, जो एक रेडियस है पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे, वो इसके परपेंडिकुलर है या नहीं है। हमने प्रूव क्या करना है कि ये जो रेडियस है इस टेंजेंट के परपेंडिकुलर है। ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट करते हैं। पहले गिवन में हम देखते हैं हमें क्या क्या दिया है। A circle with centre O, एक सर्कल दिया गया है और उसका सेंटर हमें गिवन है, यहाँ पर ओ सेंटर दिया है। ठीक है, और क्या दिया है हमें? टेंजेंट दी है, एंड टेंजेंट क्या नाम है हमने, टेंजेंट का नाम हमें यहाँ दिया गया है एक्स एंड वाई। ठीक है, हमने प्रूफ क्या करना है? रेडियस परपेंडिकुलर ऑन टेंजेंट, तो लिखेंगे O P perpendicular on tangent X Y. अब इसको हम प्रूफ करने के लिए थोड़ी सी इसमें कंस्ट्रक्शन करेंगे। ठीक है, क्या कंस्ट्रक्शन करेंगे हम इसमें? एक यहाँ पर पॉइंट ले लेंगे क्यू और ज्वाइन कर देंगे ओ क्यू। तो जैसा कि हमने इसको ज्वाइन कर दिया है और जो ये पॉइंट है इसको हम नाम दे देंगे आर। ठीक है, सो हम जो हमने फिगर में कंस्ट्रक्शन की है वही हम यहाँ लिख देंगे। लिखेंगे first of all take a point Q on tangent. एक क्यू पॉइंट लिया हमने टेंजेंट पे, टेंजेंट का नाम है X Y and join O Q. O Q को हमने ज्वाइन कर दिया। अब यहां से प्रूफ करेंगे इसको।
अब हम देखते हैं कि ये जो एक सर्कल है, ये OP और OR क्या है? इस सर्कल के रेडियस है। तो ये दोनों क्या होंगे? एक दूसरे के इक्वल होंगे। तो हम लिख देंगे OP equals to O R क्यों? क्योंकि ये क्या है? रेडियस है। लिख देंगे रेडियस ऑफ़ सर्कल। सर्कल को हम ऐसे भी लिख सकते हैं। तो अब हम देखते हैं कि ये एक हमारी लाइन है ओ क्यू, ठीक है। ये ओ क्यू लाइन क्या है? ओ आर से बड़ी है। तो हम ये लिख देंगे कि O Q is greater than O R, ठीक है, क्योंकि ये क्या है? Whole is the greater part, क्योंकि जो ओ क्यू लाइन है वो बनी किससे है? ओ आर और आर क्यू से। तो ओ आर तो है हमारा रेडियस और जो आर क्यू है वो क्या है? हमारा ग्रेटर पार्ट, इसलिए हम लिख देंगे whole is the greater part, ठीक है। सो अब हमने यहाँ देखा कि जो ओ क्यू है वो आर से बड़ी है, तो ऊपर हमने ये स्टेप लिखा था कि जो ओ आर है वो ओ पी के इक्वल है, क्योंकि ये दोनों रेडियस है, इसलिए O Q greater O R से है, तो O Q greater O P से भी होगी, क्योंकि हमने ऊपर पढ़ा था कि O P equals to O R, ठीक है। तो हम लिख देंगे O P is the shortest side, तो हम लिख देंगे O P is the shortest side, hence O P is perpendicular on X Y. तो ये थी हमारी थ्योरम 10.1। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक करें एंड शेयर करें। Thank you.